टीवी सीडियल गुम है किसी के प्यार के आगे आने वाले एपिसोड में आप देखने वाली हैं ड्रामों का डबल डोज वेल जैसा कि आपने देखा होगा सभी पहुँच चुकी है भोसले हाउस में और अब भोसले हाउस में सभी के सामने खुलेगा बहुत बड़ा राज शो के आगे आने बाले ट्रैक में आप देखेंगे हाई बोल्टीज ट्रामा जहां सभी की मुलाकार अश्मिता से हो जाएगी और आप देख रहे होंगे अश्मिता ईशा के बारे में कितना पॉजिटिव सोचती है वेल जहां एक तरफ पूरा भोसले परिवार सभी को लेकर रहेगा काफी ज्यादा नेगेटिव वहीं दूसरी तरफ अश्मिता सभी का खयाल रखेगी क्योंकि सभी का आक्सिडेंट भी इसी परिवार के लोगों की वजह से हुआ है शो के आगे आने वाले ट्रैक में आप देखेंगे हाई बोल्टेस ट्रामे जहां पर अश्मिता सभी से इशान के बारे में बात करेगी वो सभी को बताएगी कि इशान की बातों को दिल से बिलकुल भी ना लगाए वो सभी को बताएगी कि इशान ने बच्पन से लेकर आज तक सिर्फ और सिर्फ नफरत ही देखी है इशान के मन में परिवार को लेकर सिर्फ और सिर्फ नफरत ही भरी गई है इसलिए ये इशान नफरत के आगे कुछ और देखी नहीं पाता नफरत से आगे कुछ और बात कर ही नहीं पाता किस तरह से सुरेखा बच्पन से लेकर आज तक इशान के मन में प्यार को लेकर रिष्टो को लेकर नफरत ही भरती जा रही है ये सारी बाते सवी को बताएगी अश्मिता जिसके बाद सभी फैसला कर लेकी इशान के दिल में अपनी मा को लेकर जो नफरत है उस नफरत को बाहार निकालने का अब अपने मकसद में सभी कितना काम्याब होती है शो के आगे आने वाले एपिसोड में देखना होगा